पहने, आपके हिसाब से लोग खाएं, आपके हिसाब से लोग सोचें।
ठीक है जी, ये सवा,
इसका उत्तर दीजिए।
भाई हमारे हमारे हिसाब से देखिए, अब बताइए, आप मोमोज खाइए, आप पिज्जा बर्गर चाउमीन इत्यादि खाइए, हमारे हिसाब क्या है?
सवाल है कि आप क्यों चाहते हैं कि आपके अनुसार से चले,
हम कहते हैं बेटा अंकुरित अनाज खाओ, अंकुरित करके खाओ, आप ज़्यादा से ज़्यादा फल खाओ, आप ज़्यादा से ज़्यादा हेल्दी चीज़ें खाओ, शुद्ध देसी गाय का मस्त दूध मिल जाए तो दूध पियो। हम तो आपके हित के लिए कह रहे हैं।
अब बात करते हैं दूध की, दही की, पनीर की, तो आज की डेट में तो डॉक्टर्स और बहुत लोग तो ये सब भी खाना बंद कर रहे हैं कि दूध पनीर वगैरह अच्छा नहीं होता बॉडी के लिए।
हाँ, तो डॉक्टर तो कह रहे हैं, आपको सलाह देते हैं, आप अंडा खाओ, डॉक्टर तो आपका धर्म भ्रष्ट करने के लिए बैठे हैं।
नहीं, एक एक मिनट, इसमें इसमें धर्म कहां से आ गया?
वाह, अंडा खाओगे धर्म भ्रष्ट नहीं होगा?
मैं मैं सिर्फ एक प्रश्न आपसे पूछूंगा आचार्य जी, आप उसका मुझे बताइए। कामाख्या देवी को आप मानते हैं?
हाँ बिल्कुल मानते,
मानते हैं। कामाख्या देवी में बलि चढ़ती है, सही है गलत? सुनते जाइए। चंडी माता में बलि चढ़ती है, सही है गलत?
पूरा बढ़िया, सुनाइए सुनाइए,
मैं पूर्वी उत्तर प्रदेश से हूं, मैं पूर्वी उत्तर प्रदेश से आता हूं। वहां पे अब योगी आदित्यनाथ उसके उस मठ के महंत बने हैं। पहले वहां पे भी छोटे छोटे सुअर के बच्चों की बलि चढ़ती थी माता को। देवी पाटन सिद्ध देवी का, का, का स्थल है।
बोलिए बोलिए।
और कायस्थों का एक गांव है वहां पे, वहां पे नवमी के दिन माता को बकरा जरूर चढ़ता है, ठीक। लेकिन हाँ, ये अलग बात है कि ईद में मुसलमानों पे उंगली उठाना बड़ा आसान काम हो गया है हिंदुस्तान में। क्या ये जो नॉनवेज खाने की प्रथा,
लेकिन आप हैं लेफ्टिस्ट और आप, आप वैसे आप एथिस्ट हैं, यानी आप धर्म को नहीं मानते, लेकिन आपको धर्म की जानकारी अच्छी है, मतलब इन मंदिरों में
जी जी मुझे पूरी ज्ञान है।
नहीं उनको पूछने दीजिए जी, पूछा, पूछिए पूछिए।
नहीं नहीं, मेरा प्रश्न ये आपसे ये है, ये बड़ा आसान होता है इस मुल्क में, ये बड़ा आसान होता है मुसलमानों के ऊपर उंगली उठा देना ईद के दिन, ये बड़ा आसान होता है कथावाचकों के लिए सिर्फ इस्लाम और कुरान के ऊपर उंगली उठाना कि आप क्रूर हैं और आप जानवरों को खाते हैं। क्या आप कहेंगे कि ये सब कुछ जो चल रहा है माता कामाख्या के मंदिर में बलि का चढ़ना, ये सब ये सब ये सब गलत है?
जवाब जवाब ए, ए, एक, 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 एक सेकंड, एक सेकंड, अब, अब जवाब, अब जवाब।
अब मैं अब मैं इनका उत्तर दे दूं, मैं इनका उत्तर दे दूं।
जी जी, फिर सुबुही खान,
इन्होंने बोला कि कामाख्या देवी में बकरे की बलि चढ़ती है। हमारे यहाँ बंगाल की राजधानी कोलकाता, वहां भी माता जी का मंदिर है, वहां भी वहां भी बलि चढ़ती है, आपने बताया।
कोलकाता, कलकत्ता, पश्चिम बंगाल की राजधानी कलकत्ता जी।
और भारत में बहुत सारे मंदिर हैं ऐसे पुराने जहां बकली बकरे की बलि चढ़ने की परंपरा है, आपने ठीक कहा। अब मैं ये बताऊं कि क्यों हमारे वेदों में लिखा है स्पष्ट, अहिंसा ही परमो धर्मः। हमारे शास्त्र कहते हैं किसी की हत्या ना करो। हमारा हिंदू सनातन धर्म कहता किसी की हत्या मत करो। फिर आपने सवाल किया कि कामाख्या में क्यों हत्या हो रही है। अब देखो हो क्या रहा है, हमारे मंदिरों में, हमारे वेदों में कहीं बकरे की बलि चढ़ाने की कोई परंपरा नहीं थी। लेकिन क्या हुआ कि एक मास्टर जी ने एक विद्यार्थी को देखा सिगरेट पीते हुए, तो गुरुजी ने बोला क्यों तुम सिगरेट पीते हो? गुरुजी वो क्या है, आदत हो गई है, कितनी पी जाते हो? बोले दस पीता हूं मैं रोज दिन भर में। गुरुजी बोले सुन, दस मत पीना, छोड़ दे पूरी। गुरुजी छूटे, अच्छा छूटेगी नहीं तो एक पी लेना।
एक पी लेना। वो एक सिगरेट पीने की इजाजत गुरुजी ने क्यों दी? ताकि धीरे धीरे जब नौ छूटेगी तो एक भी छूट जाएगी। तो क्या हुआ कि हमारे यहां अहिंसा की बात तो थी, पर कुछ लोगों ने मांसाहार करना स्टार्ट कर दिया, मांसाहार का प्रचलन बढ़ गया। तो हमारे ऋषि मुनियों ने कहा कि भाई तुम मांसाहार क्यों करते हो, जब वेद में लिखा है हत्या नहीं करनी चाहिए। तो बोले गुरुजी क्या करें, ये आदत हो गई है। तो गुरुजी बोले सुनो, तुम फिर रोज ना खा के कभी कभी खाने की मजबूरन इजाजत दी, वो भी निवृत्ति परक थी कि आप छोड़ दें, इजाजत नहीं दी कि खाओ। आप दस सिगरेट रोज पीते हैं तो मैं आपने आपको कहा एक पिया करो।
कोई तो गुरुजी होंगे जिन्होंने इसकी इजाजत दी होगी, उनका कोई नाम होगा।
फिर सब बता रहा हूं, सब बता रहा हूं, अभी अभी मैं आपके पास आऊंगा।
जी ए, ए बीच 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 में नहीं,
फिर क्या हुआ, ऐसे से ये मंदिरों में मनमाने ढंग से, कोई मंदिर में कोई देवी देवता नहीं चाहती, देवी नहीं चाहती कि मुझे बलि दो, ये मनमाना आचरण है। ये जो बकरे की बलि चढ़ा रहे हैं ना लोग, हिंदू लोग, सनातनी, ये सब मनमाना है। इनको मैं कथाओं से रोकता हूं,
पर ये तो परंपरा का, काफी वर्षों से चल रही है।
काफी वर्षों से चल रहा। अब जो परंपराएं चली आ रही हैं, अब वो तो चली आ रही है ना। अब हम लोग कह रहे हैं कि मत करो, गलत परंपराओं को नहीं, गलत परंपराओं को नहीं, सही परंपरा को मानिए, गलत को नहीं।
आप ही कहते हैं कि परंपराओं को मानना चाहिए और आप ठीक है। सुबुई सुबुई खान काफी देर से वेट कर रही हैं
आचार्य जी, मैं 2012 से शाकाहारी हूँ और वेजिटेरियनिज्म को प्रमोट करती हूँ। मुझे लगता है कि हमें बिना किसी लाग लपेट के ये कहना चाहिए कि चाहे बकरीद पे बकरे की कुर्बानी हो, चाहे किसी भी मंदिर में बलि प्रथा हो, वो गलत है।
गलत, बिल्कुल गलत।
किसी निरीह, किसी बेजुबान जानवर का खून बहा के अगर हम सोचें कि हम अपने परमात्मा को खुश कर देंगे तो वो गलत है।
जी।
ये हमें बिल्कुल without any if and but कहना चाहिए। ये मैं यहाँ पे पॉइंट रखना चाहती थी। और आपसे मैं एक बात ये रिक्वेस्ट करना चाहती हूँ, आपने एक एग्जाम्पल दिया था कि लड़की जो होती है नारी वो हीरा होती है और लड़के तो होते हैं वो सरिया हैं। आचार्य जी सेम यही एग्जाम्पल देकर मुस्लिम समाज में रेडिकल मौलाना लड़कियों को बुर्का पहनाकर चार दीवारी में धकेल देते हैं। हिजाब के, बुरके के, बुरके के जितने भी एडवोकेट्स हैं वो यही कहते हैं कि आप बहुत कीमती चीज़ हैं तो आपको कवर्ड वेलवेट के डब्बे में रहना चाहिए, और लड़के जो है वो बहुत कैजुअल सी चीज़ हैं तो उन्हें आप ऐसे ही घूमने दीजिए, इस तरह
जवाब जवाब जवाब।
पर हमारे यहां ऐसा नहीं है कि तुम सिर ढक के ही रहो।
से बताते हैं। एक, एक, यही आचार्य जी, मेरी बात जस्ट पूरी हो जाए।
हाँ हाँ,
जैसे कि हम उदाहरण देते हैं, आपने सीता माँ का एक उदाहरण वीडियो में दिखाया कि वो सुंदर थी। आपने अभी दूसरा उदाहरण दिया कि सीता माँ के लिए मर्यादा की लकीर खींची थी भगवान राम ने, हम ये लक्ष्मण जी ने, हम ये उदाहरण क्यों नहीं देते कि सीता माँ ने लव और कुश को युद्ध की ट्रेनिंग दी थी।
लक्ष्मण जी ने बिल्कुल।
सीता माँ बहुत बड़ी योद्धा भी थी। हम अपनी भारतीय संस्कृति में बच्चियों को वो शौर्य और पराक्रम क्यों नहीं सिखाते?
बिल्कुल।
सनातन शब्द में इतनी समझस्ता है आचार्य जी कि वो सब कुछ अपने अंदर समा सकता है। मुझे लगता है हमें उसे ड्रेसेस में कि आप किस तरह के कपड़े पहन रहे हैं और आप किस तरह का लाइफस्टाइल जी रहे हैं, हमें उसको संकीर्ण नहीं बनाना चाहिए, हमें हमें उसको, उसके अंदर जो विशालता है उसको ज़्यादा प्रमोट करना चाहिए ताकि यंगस्टर्स, यूथ उसकी तरफ और ज़्यादा आकर्षित हों, उससे ज़्यादा और जुड़ें। और आज का जो समय है नारियों के ऊपर, देखिए बांग्लादेश में क्या हो रहा है महिलाओं के साथ,
सही है।
जी जी छोटे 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 छोटे
बांग्लादेश में नारी के साथ क्या हो रहा है, आज का जो समय है, मैं तो मानती हूँ महिला को हीरा नहीं सरिया ही होना चाहिए।
देखिए, मेरा ये प्रश्न है आचार्य जी, ये वेजिटेरियन और नॉन वेजिटेरियन की बहुत पुरानी एक डिबेट है। इन्होंने तो एक एथिकल पर्सपेक्टिव से बोला। मेरा ये मानना है आप सांस लेते हैं तो भी आप हत्या कर रहे हैं, कुछ जीवाणु आपके सांस से अंदर जा रहे हैं। आप पानी गर्म करते हैं तो भी कोई जीवाणु मरते हैं, आप दूध गर्म करते हैं तो भी जीवाणु मरते हैं, आप चलते हैं तो भी जीवाणु मरते हैं। जब आप चावल खा के शाकाहारी बन रहे हैं, उस चावल को उगाने में पता नहीं कितनी पेस्टिसाइड डाल करके कितने जीवों की हत्या की गई है। क्या आप शाकाहारी अपने आप को मानेंगे?
हाँ शा, शाकाहारी है।
पहली चीज, आप शाकाहारी नहीं है। अगर आप उसी चावल को खा रहे हैं जिसको उगाने के लिए इतने कीटाणु मार के इतने जानवर मारे गए, आप शाकाहारी नहीं हुए।
वो चावल छटपटाता नहीं है प्राण के लिए, मुर्गी छटपटाती है प्राण बचाने के लिए, बकरा छटपटाता है प्राण बचाने के लिए।
हाँ, वो तो वो जिस आपके भोजन के लिए इतनों को मार दिया गया, आपके भोजन के लिए इतनों को मार दिया गया। लेकिन मैं उस विषय में नहीं जाना चाहता। मेरा दूसरा प्रश्न है, मेरा दूसरा प्रश्न है, राम मंदिर में हमने देखा, जो मेरा एक छोटा सा प्रश्न है, बड़े सारे कथावाचक गए, प्रधानमंत्री भी थे, उसका उद्घाटन हुआ। शंकराचार्य ने कहा कि साहब ये एक पॉलिटिकल इवेंट है और इसमें जाना गलत है। पुरी के शंकराचार्य ने यहां तक कह दिया कि जब वहां पे नरेंद्र मोदी उद्घाटन करेंगे तो क्या शंकराचार्य खड़े होकर पीछे ताली बजाएंगे? और शंकराचार्य नहीं गए, फिर भी कथावाचकों की पूरी पलटन वहां पहुंची। यह भी कहा गया कि ज्योतिष के हिसाब से सो कॉल्ड मुहूर्त भी इसका गलत है, कुछ उन्होंने कहा सही, कुछ उन्होंने कहा गलत। मैं आपके सनातनी धर्म के हिसाब से पूछ रहा हूं, तो क्या यह कन्वीनियंस का धर्म है आप लोगों का कि जब प्राइम मिनिस्टर पहुंचेंगे तब आप शंकराचार्य का बहिष्कार करके ताली पीटते सारे पहुंच जाते हैं?
जी।
एक मिनट, बिल्कुल पूछना चाहिए ना पॉलिटिक्स, भाई ये गए थे सब लोग तो इसलिए पूछ रहा हूं।
ये पॉलिटिकल
तो क्या वहां जाना सही था या गलत?
ठीक है, जवाब जवाब जवाब।
और दूसरा सवाल एक प्रेम पूर्वक है, क्या राहुल गांधी की मोहब्बत की दुकान से जुड़ेंगे?
भगवान राम सबके हैं और शंकराचार्य जी की आप बात कर रहे हैं। शंकराचार्य जी ने तो आप लोगों को भी नसीहत दी थी कि ठीक रास्ते पर चलो, पर आप लोगों ने कहां सुनी शंकराचार्य जी की बात? शंकराचार्य जी।